रूपेंद्र प्रकाश जी, रामलला की बात हो रही है, अयोध्या की बात हो रही है, अयोध्या बदल रही है, उत्तर प्रदेश बदल रहा है, कैसे देखते हैं आप?
माँ सरयू के इस पावन तट पर आज सारे देश के पूज्य संत यहाँ पर विराजमान हैं। ये अयोध्या एक समय था कि यहाँ की दुर्दशा हम सबने देखी। राम जन्मभूमि आंदोलन में हम सब लोग यहाँ पर आए, लेकिन आज अयोध्या वास्तव में बदल रही है। अयोध्या में भगवान राम जी आ रहे हैं, आ रहे हैं रघुनंदन, करे उनका अभिनंदन। ये वास्तव में पूरा हिंदू समाज उनका अभिनंदन कर रहा है। राम जी की प्राण प्रतिष्ठा में उसकी तैयारियां आज प्रत्येक समाज, जैसे राम जी के उस कालखंड में सब लोगों ने उनका स्वागत किया था जब वो दीपावली मनाई गई थी, यहाँ राम जी जब आए, आज वैसी दीपावली या दीपोत्सव यहाँ पर हो रहा है। पूरे भारतवर्ष में एक उत्साह उल्लास अलग दिख रहा है। लेकिन जो कुछ लोग हैं जिनके पेट में दर्द है, मैं ऐसा मानता हूं कि केवल वो पात्र बदले हैं। जो राम रामायण काल में जो राक्षस थे, आज वो राक्षसों का रूप बदल गया है। वो राक्षस अब सींग नहीं है उनके, लेकिन वो विरोध कर रहे हैं राम का। लेकिन राम का विरोध जिसने किया उसका अस्तित्व समाप्त हो गया। राम थे, राम है, राम रहेंगे। और राम जी की अयोध्या, राम जी का उत्तर प्रदेश, ये एक बदल रहा है, इसका एक विकास। जो लोग आज अ, कहते हैं कि राम के मंदिर की जगह चिकित्सालय होता, आदि आदि होता, लेकिन आज अयोध्या में चारों ओर आप देख रहे हैं कैसा एक हर्ष उल्लास, एक जैसे परिवार में कोई उत्सव होता है उससे भी अधिक, क्योंकि हमारे आराध्य राम यहाँ पर आ रहे हैं, एक उत्सव जैसा वातावरण यहाँ हमको देखने को मिल रहा है। कैसा एक उमंग लोगों के मन में है और पूरे देश का संत समाज और सारे राज्यों के लोग यहाँ आने को आतुर है, क्योंकि 22 जनवरी वो एक ऐतिहासिक दिन होगा जिसके हम सब साक्षी होंगे। और ऐसा भव्य और दिव्य राम जी का वह मंदिर जैसा हम लोगों ने कल्पना भी नहीं की होगी, ऐसा बन रहा है। निश्चित रूप से हम सब बहुत सौभाग्यशाली है कि इस अयोध्या को सजते संवरते देख रहे हैं और आज इसकी स्थिति रामायण काल जैसी हो रही है। हम सब वास्तव में बहुत अभिभूत हैं और Network10 का भी बहुत धन्यवाद करते हैं कि 22 जनवरी से पहले एक कुंभ की तरह वातावरण आपने यहाँ निर्माण किया है। हम सब लोग उस समय तो मुझे लगता है बहुत सारे संतों को भाषण देने का मौका नहीं मिलेगा, लेकिन Network10 ने सबको यहाँ अवसर दिया है। सब लोग राम की बात कर रहे हैं और ये संदेश पूरे भारत में जा रहा है। पूरा भारत राममय हो रहा है।
पूरा भारत राम में हो रहा है।